तो गाइस आज की वीडियो में हम सबका स्वागत है और आज अपन एनालिसिस करने वाले हैं Adani Power पे। तो Adani Power is one of the most potential full and जो सबसे बेस्ट वैल्यू में मिल रही है वैसी कंपनी है अभी, और ये आगे जाके बहुत ज़्यादा वैल्यू दे सकती है आपको। तो ये भी है। और एक चीज़, आप इसको टाटा पावर से भी मैंने कंपेयर किया है, जेएसडब्ल्यू एनर्जी सबसे कंपेयर किया और बताया भी है क्यों आपको इसको सिलेक्ट करना चाहिए उनके ऊपर। तो पूरा एनालिसिस आपको देखना है। प्लस एक पीडीएफ का लिंक मिल रहा है आपको डिस्क्रिप्शन में, वो भी जाके चेकआउट कर लेना अगर Adani Power का डिटेल एनालिसिस चाहिए तो। सीधा टाइम बर्बाद किए बढ़ते हैं सीधा वीडियो पे और जानते हैं कैसा स्टॉक है ये। तो गाइज अपन आ चुके हैं स्क्रीन पे एनालिसिस करने के लिए Adani Power का। तो Adani Power पे आ चुके हैं। इसका बेस्ट चीज़ मेरे को लगता है इसका पी रेशो बहुत लो है, जबकि इसकी पेग रेशो भी लो है, इंटरेस्ट कवरेज रेशो अच्छा है, आर ओ सी और आर ओ ई देखो बहुत सही है। फेस वैल्यू 10 की है अभी भी, तो 10 की फेस वैल्यू मैं क्यों इतना हाईलाइट कर रहा हूँ, अगर स्प्लिट करते ना तो ये लोग इसको सिक्सटी फोर रुपीज़ पर शेयर भी, भी ला सकते हैं, जो भी नहीं लाएंगे ऑफकोर्स इसका वेट करेंगे 2000 तक जाएगा, बाद में शायद स्प्लिट आ सकता है, तो वहीं पे आजू बाजू कहीं स्प्लिट आएगा इसका। तो let's see क्या होता है, बट स्प्लिट करने के लिए अभी भी अवेलेबल है ये कंपनी, ठीक है। तो दैट्स द थिंग। सबसे पहले तो सिक्स फोर्टी टू की प्राइस मिल रही है आपको, नाइन हंड्रेड से बहुत डिस्काउंट में मिल रहा है, तो ये एक अच्छी चीज़ मिली आपको। इंडस्ट्री पी से बहुत कम पी है, that's also good deal. Profit growth इस ठीक ठीक मैं आपको आगे बताता हूँ वो कैसे बढ़ सकता है, ठीक है। सीधा अपन आगे बढ़ते हैं। ये अपन आ गए सीधा इसके कॉम्पिटिशन्स को देखने के लिए, ठीक है। तो इसके जो कॉम्पिटिशन्स हैं, मोस्टली इसके कॉम्पिटिशन्स है वो है एनटीपीसी, ठीक है। सबसे पहला एनटीपीसी है, फिर इसका कंपटीशन है टाटा पावर और जेएसडब्ल्यू एनर्जी। इसको छोड़ के दूसरी कंपनीज अलग-अलग जगह फील्ड में काम करती है, अपनी मेन कंपनी ये रहने वाली है। तो अपन इसका पूरा एनालिसिस करने वाले हैं, उससे कंपेयर करने वाले हैं सबको, ठीक है। तो ये अपन ने अंडरलाइन कर दिया इसको। सबसे पहले अपन देखेंगे पी रेशो किसका कितना है, ठीक है। ये एनटीपीसी का भी इससे ज़्यादा है, फिर यहाँ पे टाटा पावर का भी इससे ज़्यादा है, और जेएसडब्ल्यू का तो कुछ ज़्यादा ही ओवर वैल्यूड वाला काम है, ठीक है। तो वो चीज़ हो गई। पेग रेशियो सबसे कम है, दिस शोज दैट ग्रोथ अच्छी आ रही है कंपनी में, पी रेशियो उसके हिसाब से बहुत कम है, ठीक है। आरओसी की बेस्ट निकाल रहे हैं, बेस्ट, ये सब कंपनियां टिक भी ना पाए इसके सामने, ये सब कंपनियां टिक भी ना पाए, इतना आरओसी निकाल रहे हैं। बुक वैल्यू थोड़ी सी ज़्यादा है इसकी, मतलब एक कंपैरिजन में है प्राइवेट प्लेयर्स के हिसाब से, ठीक है। तो प्राइवेट प्लेयर्स के कंपैरिजन में तो आपकी प्रॉफिट ग्रोथ अच्छी खासी जेएसडब्ल्यू एनर्जी निकाल रहे हैं, ये आगे क्यों निकालेगा उसका भी मैं रीजन दूंगा। क्योंकि देखो सेल्स ग्रोथ जो है, सेल्स ग्रोथ उसमें ये लोग मैच भी नहीं कर पा रहे, ना प्राइवेट प्लेयर्स ना गवर्नमेंट कंपनीज, कोई मैच नहीं कर पा रहा है Adani Power को। सिंपल सी बात मैं बता रहा हूँ आपको, ये सब नहीं मैच कर सकते इसको आराम से, ठीक है। और डेट टू इक्विटी रेशियो भी सबसे कम है, मतलब डेट कम है इक्विटी के हिसाब से इनके पास डेट कम है, तो that's also a good deal guys. तो वही चीज़ है, ये भी अच्छी चीज़ हो गई। आपका प्रमोटर्स भी इस पर ट्रस्ट करने लग गए हैं, ये भी एक अच्छी चीज़ है। क्योंकि देखो जेएसडब्ल्यू एनर्जी में कम की है, जबकि Adani Power पे लोग बढ़ा रहे हैं। Adani is trusting its company very much, that's a very good deal. ये लोग नहीं टिक सकते आजू बाजू दूसरी कंपनी पी रेशियो में आप कंपेयर किए जो बेस्ट निकल रहे हैं, इसलिए मैं इस कंपनी पे एनालिसिस कर रहा हूँ आज के दिन पे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है।
ठीक है। इनका जैसे देखें ना अपन तो बीच में ना ये चीज़ बहुत ज़्यादा थी, अदर इनकम देखो आप बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी यहाँ पे, देखो ना आप other income other income other income, तो वो अब घट चुकी है, तो उसके चक्कर में रिजल्ट थोड़े घटते हुए दिख रहे हैं अपन को। बट अपन देखें ना तो operating profit over the years इनका बढ़ता रहा है और अभी हाईएस्ट ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकाले हैं, ठीक है। और इनकी मार्जिन्स बहुत अच्छी है, 41% के मार्जिन्स निकाल रहे हैं, बहुत सही चीज़ होती है ये। अब अगर आप सेक्टर वाइज देखो तो वही चीज़ है, इसलिए अभी थोड़ी अपन को नेट प्रॉफिट में ड्रॉप दिखा है क्योंकि ये अदर इनकम हटा दो तो, तो फिर तो डबल हो चुके हैं रिजल्ट, ऐसी वाली बात है, ठीक है। और sales over the years best sales निकाला है ये क्वार्टर में, और इस क्वार्टर में भी बेस्ट सेल्स निकाल ले गई है। वही चीज़ है गाइस, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है प्रॉफिट एंड लॉस। देखो भाई गाइस, एक टाइम पे कंपनी लॉस मेकिंग थी, ठीक है, लॉस मेकिंग थी, यहाँ पे लॉस बनाती थी, लॉस लॉस लॉस, फिर जब से ये प्रॉफिटेबल हुई इसका अपवर्ड मोमेंटम रुका ही नहीं उसके बाद। तो आप देखो गाइस, पाँच साल में पाँच साल प्रॉफिटेबल थी कंपनी, सिक्सटी परसेंट पर ईयर निकाली है, सिक्सटी इंटू फाइव तीन सौ परसेंट रिटर्न सिर्फ पाँच साल में, बहुत होता है कोई कंपनी के लिए। मैं अभी भी इसको ट्रस्ट क्यों कर रहा हूँ उसके रीजंस है गाइस। लास्ट टाइम देखो अदर इनकम बहुत ज़्यादा थी, ठीक है, अदर इनकम इस बार घट चुके हैं, बट अपन, अपन है ना ये देखे ना ये नंबर तो अपने को ऑपरेटिंग प्रॉफिट बहुत अच्छा दिख रहा है और मार्जिन, मार्जिन्स भी अच्छी दिख रही है, मार्जिन्स ग्रोइंग दिख रही है अपन को, ये चीज़ बहुत अच्छी है। Sales all time high record किया है ये सेल्स को, दैट्स द थिंग क्यों मैं इस कंपनी को इतना ट्रस्ट कर रहा हूँ। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखो 51% की, तीन साल की अगर कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखो तो 153% क्या है, सब अच्छी चीज़ है यार, मजाक नहीं कर रहा हूँ, बहुत अच्छी कंपनी है ये। अभी लोग पहचान नहीं पा रहे इसका पोटेंशियल, इसलिए ये पीछे रह गई है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ ज़्यादा शेयर मत करना इस वीडियो को, तो आपकी अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी। सिंपल बात, अगर आपकी फीड में आई हो तो आप खुश हो जाओ, वैसा वाला काम है, ठीक है। और दूसरा देखिए अपन तो अपन को देखने मिल रहा है यहाँ पे कि, अ, बोरोइंग जो है वो ओवर द ईयर्स ये लोग कम कर दिए हैं बहुत ज़्यादा अभी, ठीक है। और मैं बता रहा हूँ और भी कम कर सकते हैं आराम से, ये लोग बोरोइंग्स को एक चुटकी में हटा सकते हैं, ठीक है। अपनी पाँच परसेंट डाइल्यूट करेंगे ना ये लोग, पाँच छः परसेंट, तो उसी में ये हो जाएगा इनका, ठीक है, पाँच छः परसेंट डाइल्यूट करके पूरी बोरोइंग जीरो, ठीक है, तो इतने बड़ी चीज़ नहीं है। और रिजर्व्स ऑल टाइम हाई पे अभी है, चालीस हज़ार करोड़ के रिजर्व्स है, ठीक है, तो that's also good deal. Other liabilities okay we won't see that. Fixed assets देखो गाइस ओवर द इयर्स जो इंप्रूव हुए हैं 63,000। और एक चीज़ बताऊंगा, बस प्यार हो जाएगा, अभी बाय बटन दबाओगे, हज़ार शेयर डालोगे और ख़त्म, बस आप भूल जाओगे उसको, ऐसा वाला काम है, ठीक है। तो अपन सी डब्ल्यू आई पी तो कम है अभी, सी डब्ल्यू आई पी नहीं कर रहे लोग, बना नहीं रहे एकदम प्लांट्स, ये लोग एक्चुअली एक्विजिट कर रहे हैं प्लांट्स, नहीं नहीं उसका बताऊंगा मैं क्या है, ठीक है, वो पीडीएफ देखेंगे उसके लिए अपन, ठीक है। तो ये चीज़ें तो ठीक है, एकदम नॉर्मल है, बट बहुत अच्छी बैलेंस शीट है, मैं बोलूँगा एक बार और एनालिसिस कर लो अपनी, एक बार देखो, एक बार जानो और फिर मानो कैसा कंपनी है ये, ठीक है।
कैश फ्लो पॉजिटिव हो चुकी है कंपनी, अपन देख सकते हैं। नेगेटिव बहुत टाइम नेगेटिव रही थी ये पहले, ठीक है, और अभी पॉजिटिव हो चुके हैं वापस से, तो दैट्स अ गुड डील। आगे बढ़ते हुए अगर अपन रेशियोज देखें तो इनके कम हो चुके हैं वापस, पहले बहुत ज़्यादा हो चुके थे, यहाँ से यहाँ तक बहुत ज़्यादा थे, ये कम करती जा रही है तो वो आगे भी कम होते रहेंगे, ठीक है। एक पीडीएफ देखने वाले हैं, वेट कर लो अभी भी, ठीक है। यहाँ पे अपन अगर देखें तो 75% पे कांस्टेंट थी इनकी इक्विटी, फिर यहाँ पे डाइल्यूशन हुआ क्योंकि इनको को खरीदना था, फिर वापस प्रमोटर 75% पे ला लिए, मतलब प्रमोटर छोड़ना ही नहीं चाहते अपनी इक्विटी इस कंपनी में, लिटरली प्रमोटर्स इतना ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। और किसके पास गई थी वो इक्विटी जान भी लो, ठीक है, एक ही बार में इनके पास गई थी इक्विटी, ठीक है। और ओवर द ईयर्स डीआईआईज ने थोड़ा डाइल्यूट किया है और एफआईआईज ने तो ट्रस्टेड रखा है। और, और एक चीज़ जान लेते हैं, ईयरली में जान लेते हैं क्या हुआ है, ठीक है। ईयरली में थोड़ा सिनेरियो वैसा ही है कि प्रमोटर्स जो है, ठीक है, वो जब ये कंपनी नेगेटिव में थी तब ट्रस्ट नहीं था, ठीक है, फिर पॉजिटिव में आई है तब तो भाई ये seventy five percent, seventy five percent के नीचे लाना ही नहीं चाहते, which is a cap I would say, ठीक है। तो वही चीज़ है, एफ आई आई थोड़ा सा कम, अच्छा खासा कम कर दिए हैं, D I I same, same रखे हैं, जबकि पब्लिक थोड़ा बढ़ा लिए, ठीक है, 3% तक, बट सबसे ज़्यादा प्रमोटर बढ़ाए हैं वो है 7% equity over the years, which is a very big deal, क्योंकि ये कंपनी छोटी मोटी कंपनी है नहीं, मैं आपको बता देता हूँ एक सिंपल सी बात, ठीक है, छोटी मोटी कंपनी क्यों नहीं है, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ये देखो 2,50,000 करोड़ की कंपनी है, मजाक नहीं है इसका इक्विटी खरीदना, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स, हाँ यहीं पे तो वो चीज़ है जो मेरे को चाहिए, ये रहा पीपीटी डाउनलोड करेंगे अपन, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़ मैं बात कर रहा हूँ। ये देखो, मैं ये लेटेस्ट डेटा आ गया अपने पे, लेटेस्ट डेटा में अपन को दिख रहा है कि ये इसकी कैपेसिटी, ठीक है। लेटेस्ट डेटा में अपन को दिख रहा है सोलह सौ, सोलह हज़ार पाँच सौ मेगावाट, मतलब 16.5 गीगावाट की कैपेसिटी अभी है। लॉक्ड इन है, मतलब ये अभी चालू होने वाली है जल्दी, वो है 3.5 गीगावाट की, ठीक है। तो ये इतना होगा। और ये लोग इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक, मतलब ये खरीदने वाले हैं इतनी, इतने एसेट्स, ठीक है। तो वही चीज़ है। तो ये जो है ten ten point seven gigawatt, ये सब मिला के इनकी 30 गीगावाट की टारगेट है अभी, जल्दी ये लोग करने वाले हैं ये ख़त्म। और उसमें ये चीज़ है कि ये जो ये करने वाले हैं उसमें पीपीएस रहने वाले, पावर परचेज एग्रीमेंट 94%, ये लोग ने यहाँ पे लिखा है assumed capacity tie up for growth opportunities. अभी जो है उसमें 82% है, तो दैट्स अ गुड डील, क्योंकि पीपीए से मतलब ये लोग सेफ खेल पा रहे एकदम, वही चीज़ है, दैट्स द डील. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कुछ नया दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ठीक है। और ये लोग, ये देखो, ये बहुत ज़्यादा वो है, मैंने ये लास्ट रील में भी डिस्कस किया था अपने कि ये लोग का अभी जो हुआ है 442 गीगावाट हुआ है, ठीक है, और उसको 2024 तक इतना हुआ है तो 2032 तक इनको ले जाना है 930 gigawatt, which is just two X of the capacity they produce, उतना उनको प्रोड्यूस करना है। तो that's a very good deal और पावर के लिए। तो ये लोग अगर करने वाले हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है ये, ठीक है।
और फिर यहाँ पे अपन देखें तो thermal capacity addition required 80 gigawatt का है ऑनगोइंग प्रोजेक्ट 31 के और अनटैप्ड पोटेंशियल 50 गीगावाट और ऐड करने वाले हैं ये लोग। ये करते रहना चाहते हैं, वही चीज़ है, मतलब ये रुकना नहीं चाहते Adani power. They have the scope to become big every every time, ठीक है। तो इसलिए मेरे को कंपनी अच्छी लगती है थोड़ी सी। Of course Adani is growing on a high pace. मैं, मैंने आज ही न्यूज़ देखी, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा ऐड किया है उन्होंने अपने उस पे, क्या बोलते हैं, नेटवर्थ पे, अडानी, गौतम अडानी जी ने। तो वो देख के आई वाज जस्ट फ्लैबागास्टेड, ये कहाँ से हुआ भाई? मैं बोला बाप रे, इतना ज़्यादा अडानी, अडानी के सामने कोई नहीं, अंबानी, बिरला, ओपी जिंदल ग्रुप, कोई नहीं टिक पाया उनके सामने। इतना तीनों का मिला के उस ज़्यादा ऐड कर लिया उन्होंने, तो समझ लो, ठीक है, उनके पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है क्योंकि उनको बढ़ते रहने का चुल है, ठीक है, वही चीज़ अच्छी लगती है, ठीक है। तो वही चीज़ है। ये रहा सबसे बड़ा इनका पावर प्लांट, ये है one of the India's largest single location power plant, वो है मुंद्रा गुजरात में। तो कितने का है? 4.6 गीगावाट का एक ही प्रोजेक्ट है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, इनके पास ये सब फ़ायदे हैं उधर। और ये वाला जो है बांग्लादेश के लिए, ठीक है, बांग्लादेश पावर डिपार्टमेंट के पास जाता है, 25 साल का इनके पास पीपीए है 1500 मेगावाट के लिए, ठीक है, वही चीज़ है। एनीवेज आगे बढ़ते हुए अगर अपन देखें, ठीक है, तो इनके पास अच्छी खासी वो, वो सिस्टम है, ठीक है, एनर्जी नेटवर्क ऑपरेशन सेंटर, जहाँ ये लोग मॉनिटर करते हैं और फिर यहाँ पे इन लोग इसीलिए, इसी के कारण ये लोग रेवेन्यू और एबिटा वो कर पा रहे हैं। हाई प्लांट 90% से ज़्यादा है, कोई 100% पे कोई कंपनी नहीं रह सकती, वो अगर है तो वो मैनिपुलेटेड फिगर है, सिंपल सी बात। अच्छी खासी चीज़ है ये। मैं दूसरी कंपनी से कंपेयर किया, मैं अब तब भी बताया आपको कि इसमें जो पोटेंशियल है दूसरी कंपनीज में नहीं है अभी, उसको थोड़ा और बता देता हूँ डिटेल में मैं क्यों बोला, अभी आएगा वही वाला पेज शायद। तो ये देखिए, ये सब अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, इसके क्यों फ़ायदे मिल रहे हैं और इसकी मार्जिन क्यों बढ़ती जा रही है। माइंस है खुद की, तो ये लोग कर पा रहे हैं काम। अडानी एंटरप्राइजेस के पास माइंस अच्छी खासी है, वो आप देखना एक बार उसका अडानी एंटरप्राइजेस का, बोलोगे इस पर वीडियो आ जाएगी, एक बार कमेंट डाल देना बस, और तो कुछ नहीं, ठीक है। ये सब हो गया अपना। और परफॉर्मेंस के लिए यहाँ ये रहा, मैं ये आपको दिखाना चाहता था कब से, ठीक है। तो ये है देखो सी ई पी एल, ये है अपना सी ई पी एल है, कोस्टल एनर्जेंट वो वाला है, ठीक है। तो ये जो है ना, तो उसके पास 1200 मेगावाट की थी, 1.2 गीगावाट का, और ये मिला के 2 गीगावाट, ठीक है। तो ये दोनों मिला के अगर मैं देखूँ ना, तो इन्होंने इनऑर्गेनिक ग्रोथ, ठीक है, जो होती है खरीद के दूसरी कंपनी उसको, ठीक है, उन्होंने बढ़ा ली है अपनी कैपेसिटी 3.2 गीगावाट से, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत अच्छी है और इसको आराम से एकदम क्रेडिट रेटिंग्स भी बहुत अच्छी मिली है। ये लोग, ये लाइनको अमरकंटक वाला है, ठीक है, ये लाइनको अमरकंटक, वो चीज़ अच्छी है। लाइनको अमरकंटक के साथ इनका ये है 4000 करोड़ का ये प्लांट था, 3300 करोड़ का ये प्लांट था। एक और है, ठीक है, ये बहुत सेफ और सिक्योर वाला है, के एस के महानदी करके, ठीक है। उसके लिए बहुत बड़ी डेट और ये डाले ये लोग ट्वेंटी सेवन थाउज़ेंड करोड़, ठीक है। उतना ज़्यादा होता है ना कि कोई टिक ही नहीं पाएगा इनके सामने, टिक ही नहीं पाएगा, मैं मजाक भी नहीं कर रहा हूँ, भले टाटा पावर कितना भी बड़ा आदमी हो, ठीक है, इसमें, बट वो लोग नहीं निकाल पा रहे मार्जिन, ठीक है। और ये लोग अच्छे खासे इनिशिएटिव्स भी ले रहे हैं इसके लिए कि आप एनवायरनमेंट को थोड़ी सुरक्षा मिले। दूसरा तो ये रहा आपके, देख लीजिए कौन कौन है भाई, अपने गौतम अडानी जी चेयरमैन है इसके, फिर राजेश अडानी जी इनके भाई वो हैं डायरेक्टर और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं अनिल सरदाना, ओके। और यहाँ पे जो है ये है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में 50 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है, 35 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है, 35 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस है। तो ये तीन जन अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में है, ठीक है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स। तो दैट्स अ गुड डील, मेरे को बहुत अच्छी लगती है इनकी कंपनी, क्योंकि इनके कंपनी के स्कोप्स बहुत अच्छे हैं, ठीक है। ये देखिए आप क्या क्या है इनके, आप 82% है पीपीएस में, विच 91% फ्यूल कॉस्ट रिकवरी, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे ये देख लीजिए। ये रहा इनका वो जो था ना, मैं आपको बता रहा था उस टाइम पे कि इनका जो है कि 30 गीगावाट करना है, वो एफ वाई थर्टी वन तक इनको करना ही है। 30 जो बता दिया था उसमें 16.5 ऑपरेशनल है, 3.5 वो है और 10 गीगावाट तो ये लोग को लाना ही है कहीं से भी, और ये ला भी लेंगे, इनकी सब चीज़ें प्लान्ड होती है हमेशा, ठीक है। So we can always look on to this company once. एक और चीज़ ऐड हुई है, ये मैं बता देता हूँ आपको, ये लोग होली ऑन सब्सिडरी बना लिए अनूपपुर थर्मल एनर्जी को, और भी बता रहा हूँ मैं कुछ कुछ चीज़ें आपको, ठीक है। Signing of transfer agreement for acquisition of Adani, ये वाला इनका एक्विजिट कर लिया Adani Power ने, यहाँ पे ला लिया है, ठीक है, वही चीज़ है। और फिर अगर अपन नीचे देखें तो ठीक है, ये रहा, आ, हाँ ये रहा, ठीक है। यहाँ पे देखो आप, उड़ीसा थर्मल एनर्जी को भी इन लोगों ने बना लिया है, प्लस ये लॉन्ग टर्म पावर, तो ये यहाँ पे और एक कंपनी है अनूपपुर, यस यस, यही दोनों मतलब बन चुके हैं, और दो नई सब्सिडरीज इनके पास आ चुकी है। ये सब अगर ऐड होगा ना तो मैं एक चीज़ बता रहा हूँ क्या होगा यहाँ पे आपको, क्या क्या ही होगा। ये देखो यहाँ पे जो है ना अपने जो ये है ना फिक्स्ड एसेट्स, वो literally next quarter next year में ना अपन को 75,000 करोड़ के ऊपर दिखने वाले हैं। तो ये सब चीज़ें अगर आप एडअप कर लो और डाल दो ना इसमें पैसा, बहुत अच्छा पैसा बना सकते हो। अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है, शेयर मत करना ज़्यादा, तो छूट जाओगे खुद ही, ऐड नहीं कर पाओगे। तो जल्द से जल्द ऐड कर लो, क्योंकि ये कंपनी बस अंधा पोटेंशियल है सामने के लिए। So that's the deal guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सेफ इन्वेस्टिंग। तो आप इस पे ज़रूर एक बार रिसर्च कर लीजिएगा अपनी डालने से पहले। ये बाय सेल कॉल नहीं है, मैंने बस रिकमेंड किया आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस तक के लिए बाय बाय।